नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है, क्या है चर्चा में रहा Hemkosh. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को असमिया शब्दकोश Hemkosh की Braille संस्करण की एक प्रति प्रदान की गई है। Hemkosh 19वीं सदी में प्रचलित असमिया शब्दकोशों में से एक है। इस शब्दकोश को Jayanta Baruah और उनकी team द्वारा संकलित किया गया है। Hemkosh असमिया भाषा का पहला व्युत्पत्ति संबंधी शब्दकोश है। यह संस्कृत वर्तनी पर आधारित है। 20वीं सदी की शुरुआत में कैप्टन पी आर गॉर्डन और हेमचंद्र गोस्वामी की देखरेख में इसे पहली बार प्रकाशित किया गया था। Braille पद्धति एक तरह की लिपि होती है जो नेत्रहीनों को पढ़ने और लिखने में मदद करती है। Braille पद्धति में अक्षरों को छूकर पढ़ने और लिखने के लिए व्यवहार में लाया जाता है। इस पद्धति का आविष्कार 1821 में एक नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लुई Braille ने किया था। Braille पद्धति में आयताकार सेल में छह डॉट्स होते हैं जो सामान्यतः थोड़े उभरे हुए होते हैं। दो पंक्तियों में बने इन छह डॉट्स से अलग अलग चौसठ अक्षरों को बनाया जा सकता है। भारतीय Braille में सभी लिपियों के वर्णों के लिए समान Braille संकेत दिए गए हैं। इसे उन्नीस सौ इक्यावन में स्वीकृत किया गया, जो श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश में भी मान्य है।